शुक्र है कि दुनिया अधूरी बनाइए परमात्मने नहीं तो यहां और यहांसे कोई निकलना ही नहीं चाहता अटक जाते पर्मानेट रेजिडेंट अर्थ प्लैनेट करके भुजाते लोग यहां पर पर्मनेट रेजिटेंट हुजाते शुक्र परमात्मने अधुरा बनाया तो एक आग लगी रहती है यहां से भिकलने की तो जब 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 तोड़ा ज़्यादा ही प्यार आने लगे ना समझ लिना शिशे करी ट्राइ किया बिल्कुल यह स्टोरी जो है भगवान बुद्ध की जो कहानी है वो समाधी में पहुँचने का एक द्वार है जो गटना बुद्ध के साथ गटी उसी चीज़ को हम बेस लेकर समाधी की यात्रा पर निकलने लगे हैं बुद्ध के पास प्रियासों कि कोई कमी नहीं थी He was the person of great willpower, extremely great willpower, जिन्हों ने जो कहा उन्होंने वो करके दिखाया, जो भी किसी ने कहा परमात्मा को पाने के लिए क्या करो, किसी ने कहा इतने उपवास रखो, एक महिना उपवास रखो, बुद्ध ने दो महिना उपवास रखके दिखा दिया, किसी तीन दिन ट्राई करो, उन्होंने छे दिन ट्राई करके दिखाया, जिस भी तरह की डिफिकल्ट से डिफिकल्ट साधना के बारे में किसी ने कहा कि इसके ये वाला मंत्र है, इसकी 11 माला करो, उन्होंने 21 माला करके दिखाई, जो किसी ने कहा, कोई ये नहीं कह सकता था बुद सरसरिष्ट मानता है बस इस रास्ते में अब 11 ने किया तो 21 ने कर देगा तो 21 ने कर देगा तैकि बुद्ध ने इस सब किया किוצी के पास अब कोई जवाब नहीं होता था एक और जब यह कह देते था किया तुमने यह किया हॉं मैं ने किया को जबाब नहीं है parecer उसके बाद भी प्राप्टी नहीं हुई, परिपूर्टा नहीं आई, परिपूर्टा नहीं आई, तो हम सभी परिपूर्टा के पीछे ही दौड रहे हैं, अधूरापन किसी को अधूरेपन की मिसाल है, पूरा हर चीज में अधूरा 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 लगता है, कुछ अधूरापन तो नेचर ने दिया और कुछ अधूरापन संसार ने दिया, संसार में कोई भी चीज परिपूर्ण आनंद नहीं देती, ये बात क्लिर है सभी को, संसार के को परिपूर्ण आनंद नहीं देती ना देर सकती है, उसकि योगाती नहीं है देने की, जु भी चाहे वो रिश्टा हो, अधूरा छोट चाहेगा, काश ऐसा हो गया होता, काश ऐसा होता, वैसा नहीं वैसा होता, हर रिश्टे के बारे में आप ऐसा ही समझेंगे, हाः या ना, अधूरापन बना रहता है, जितना मर्जी हो जाए, हर वस्तु के बारे में भी अल्मोस यही है, खाने पीने में भी, खाने पीने की, यह चीज कभी ऐसा लगे कि बस जिस्ट परफेक्ट है, इसके ओपर कुछ होई नहीं सकता, कुछ खाने लगो नहीं नहीं, इसमें थोड़ अधूरे पन के लिए, और फलानी जगा पर मिलती है, उस बहुत इसे लाखों गुने दरस वाद है, ऐसे लोग कहके आपको, ऐसे ही कोई आपने घर लिया और फिर घर में भी, ऐसे क्या घर है, इसे परफेक्ट तो वहां पर लिया होता, वैसा लिया होता, सस्ता हो जाता, इसा हो जाता, इतनी कॉलिटी, इतना सुन्दर होता, इसा होता, गाड़ी ले लो, ऐसी ही लोग आपको कुछ ना कुछ करके, वह इंपरफेक्शन बना ही रहता है, मुबाइल ले लो, आज आपने लिया बहुत बढ़िया, खलको उसका अफग्रेडिड वर्जन आ गया, व अर्थ प्लैनेट करके हो जाते लोग यहां पर, पर्मानेट रेजजटेंट हो जाते, शुकर है परमात्मा ने अधूरा बनाया, तो एक आग लगी रहती है यहां से निकलने की, क्लिर है यह वाली बात, अच्छा है न, परमात्मा की सारी रचना अच्छी है, यह अधूरा यह रिष्टा बस अब तो बिल्कुल यू है कि बस जनम जनम का साथ तुम्हारा हमारा, पूछो नहीं रही, अगर नहीं मिलते हैं, जनम दोबारा, आज लग रहा है कि बस इसके साथ जीवन निकल जाए, लेकिन कल आप हाथ जुड़ के विदा करोगे फिया जाओ, परमात्मा अधूरा पन भी आप हमको फिर करवाता है, दुनिया तो इसे में बड़ी रज्जी है, मेरा पती तो मेरा देवता है, मेरी पत्री तो देवी है, जरूर होगी, आपकी थोड़ी जादा ही होएगी, इसलिए होगी, क्योंकि आपको यहीं रहना है, शुक्र है पर परमातमा का कि ना कोई ऐसी देवी मिली, ना कोई ऐसा देवता मिला, परमातमा अधूरापन बनाए रखेगा, यह अधूरापन के ठेश लगती रहने चाहिए, यह कचोटती रहने चाहिए, शुकर है, और यह एक आद की हाथ नहीं है, आपको लगता हो कि शायद आप लोगों का कि धारा लिमिटिड है थोड़ा सा मेरा ज़्यादा धारा है बड़ा तो लोग को डेक्ट में रहते हैं दुनिया भर के इतनी में आप सिर्फ कमेंटी पढ़ लो यूट्यूब के वो तो पबलिक है ना उसी में देखो लोगों के सम रिष्टें ज्यादा तर जो समझ से हैं ना वो रिष्टों की मतलब अगर मैं सो बाते कहूं तो 80% बाते रिष्टों की फिर 10% ब्लैक मैजिक वगर है की और बाकी मिल मला के सबकी सब 10% और टोटल मिला के बस इतना साइए खेड है कि आप अधूरापन सब की जिनकी में पर कुछ है लेकिन वो अधूरापन देती ही इसलिए है ताकि आप परिपूरता की खोच कर सको सुन्दर है बहुत उत्तम है जब जब मन में ये आग लगे वरना गौतम के पास क्या कमी थी जो बाद में बुद्ध बने उस समय क्या कमी थी लेकिन सारे संसार की सारी लगवख जनता फेवरेबल थी समसार में की साब से कोई कमी नहीं थी फिर भी एक अधूरापन कचोटने लगा एक बात को पकड़ने के वाल कि मौत जब आएगी तो क्या होगा मौत तो सब हिलाके रख देगी एक दिन बढ़ापा भी आएगा एक दिन मौत भी आएगी तो सब हिलाक को देखके आजाए आगी जानी चाहिए क्यों ना आए जरूर आने चाहिए ज्यागरती तो अगर ही जागरती आगई है तो फिर प्रियास करता है इंसान और फिर समाधी की आत्रा शुरू होती ध्यान की आत्रा शुरू होती है अध्यातन की आत्रा शुरू होती है समाधी म यहां से होती है समाधी की यात्रा शुरूए तो प्रियास कैसे करना है? पहले effort लगाना, ध्यान करना, ध्यान में पूर्णता के तरफ जाना, खूब प्रियास करना, जब तक वो पीक ना आ जाए, फिर जब वो पीक आ जाए, तो उस समय में क्या करना? सारे प्रियास छोड़ कर समर्पित हो जाना, समाधी गटीत हो जाएगी, समाधी मतलब समाधान, फाइनल समाधान, एक ऐसी वस्ता जहाँ पर ना तो समय रहता है, ना वहाँ पर डिस्टेंस रहती है, ना हम वहाँ कोई विचार रहते हैं, ना कोई टाइम की परिभाइशा है ना ही वहाँ पर अपने होने का एसास मात्र बचता है कोई परमात्मा सामने नहीं आ जाता लेकिन आप स्वयम ही उस उत्री दिर के लिए परमात्मा जैसे हो जाते हो जब तक आप समाधी में थे उसके आने के बाद भी आप वही स्थित रहते हो अब वही स्थित रहने का नाम ही सहज समाधी है अगर आप वहाँ से बाहर आने के बाद भी आप वैसे स्थित रहो तो उसका नाम है सहज समाधी तो पहले प्रिवेश करते हैं समाधी में कि मैंने जो कुछ भी मैंने अभी जो किया है ये सब कुछ समर्पित करता हूँ अब आप गरपा करो और फिर वो घटित होता है समाथ ये परशाद की तरह से है अगर आप कभी गुर्दवारा साथ कहीं गए है खुब सेवा सुवागरा करी है शरीरी ग्रूप से सेवा करो ना लास्ट में आप क्या मिलता है परशाद मिलता है परमात्मा का परशाद में आप ऐसे नहीं लेते परशाद को कभी भी परशाद को हमेशा ऐसे लिया जाता है दो परशाद को डाला जाता है कोई और आप उसमें डालते हैं आप च्वाइस भी नहीं बताई जाते कि नहीं थोड़ा या चाना या कम या ऐसा या वैसा जो मिल गया, मिल गया, स्विकार कर लिया तो समाधी एक परशाद की तरह से है, मिलती है जिसको मिलती है जिसका समर्पन जितना ज्यादा उसको उतनी ज्यादा समाधी रुपी प्रशाद मिलता है आए इस प्रशाद को ग्रहन करने की अब तयारी करते हैं